नमस्कार, आयुर्वेद की जानकारी को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपके लिए एक और दिव्य और चमत्कारी औषधि पौधा लेके हाजिर हो गए हैं। दोस्तों, ये जो छोटा सा पौधा आप देख रहे हैं, यह बरसात के मौसम में खेतों में बड़ी मात्रा में ही उग जाता है। प्रायः लोग इसे खरपतवार समझ करके उखाड़ उखाड़ फेंक देते हैं, लेकिन इसके फ़ायदे अनेक हैं। अगर आप इस औषधि का प्रयोग करेंगे तो अपनी अनेक बीमारियों को आसानी से दूर कर सकते हैं। यह दो प्रकार का होता है। एक पौधा होता है जिसमें सफ़ेद फूल होते हैं और एक पौधा होता है जिसमें पीले फूल होते हैं। आज हम जिस औषधि पौधे के बारे में बताएंगे वह है पीले फूल वाला औषधि पौधा। तो इसका नाम है हुल हुल। इसको संस्कृत में तिलपर्णी, उग्रगंधा, पूतिगंधा कहा जाता है। संस्कृत में और हिंदी में इसको हुलहुल या हुरहुर या हुरहुरा के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। गुजराती इसका नाम तलवनी और मराठी में तिलवन कहा जाता है। बंगाली नाम इसका हुड़हुड़िया और पंजाबी में बोगरा कहते हैं। आपके यहाँ इसको किस नाम से जानते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने से होता क्या है, मेरा मोटिवेशन अप होता है और मैं नई नई जानकारी आप तक पहुंचाता रहता हूं। इसके साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। यह जो जड़ है यह हुलहुल की जड़ है। दोस्तों, इसका जो बीज का चूर्ण खाया जाता है वह एक से तीन ग्राम की मात्रा में, पत्ते भी इसके प्रयोग किए जाते हैं वो पाँच से दस ग्राम की मात्रा में, और इसकी जड़ को एक से तीन ग्राम की मात्रा में सेवन किया जाता है। तो चलिए हम हुल हुल के फ़ायदे विस्तार से जान लेते हैं। तो यह कर्ण रोगों में बहुत अच्छा काम करता है। कान का दर्द हो या कान में पीव निकल रहा है, अगर ऐसी आपको समस्या है जैसे कि कान में फुंसी या घाव हो जाता है तो बदबूदार पीप निकलने लगती है, तो इसमें आपको करना क्या है, इन औषधि के पत्तों को तोड़ लेना और तोड़ करके आपको इसको सरसों के तेल में पका लेना है। जब तेल बच जाए और औषधि के पत्ते जल जाएं तब छान करके शीशी में भर लें। एक से दो बूंद कान में डालने से इसका बड़ा ही अच्छा प्रभाव होता है। कान का दर्द, कान में प्यू, कान की खुजली, कान का फोड़ा फुंसी खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आप कान में डालेंगे तो हल्का जलन महसूस होगी और वो कुछ समय बाद ठीक हो जाती है। अर्श में बहुत अच्छा काम करता है यह हुरहुरा। अर्श यानी कि बवासीर, बवासीर की शिकायत है या फिर आपको भकंदर फिसर की शिकायत है, उसमें इसको बहुत अच्छी मात्रा में प्रयोग किया जाता है।
हुलहुल की पकी फलियों को लीजिए और पकी फलियों को लेकर के इसकी बीज निकाल लीजिए। फिर साथ में सनाय पत्ती और कसौंदी के बीजों को तीनों औषधियों को मिला करके चूरन बना लें। इस चूरन की आधी मात्रा में आप शक्कर मिला लें। फिर सुबह शाम तीन से पाँच ग्राम की मात्रा में अगर पानी के साथ प्रयोग करते हैं तो खूनी और बादी दोनों प्रकार की बवासीर को ये आश्चर्य लाभ करता है। साथ ही साथ जिनकी आंतों में कब्ज जम जाता है, मल जम जाता है, जिससे पाखाना ठीक से नहीं उतरता और इससे उनका डाइजेशन सिस्टम गड़बड़ हो जाता है, वे हुर हुर की इन पत्तियों का सौरा सेवन करें। ऐसा करने से ज़बरदस्त लाभ होता है। बुखार को भी ये हुरहुरा जड़ से ख़त्म कर देता है। आजकल होता क्या है, न जाने कितने प्रकार के मौसमी और वायरल इन्फेक्शन जैसे बुखार चलने शुरू हो गए हैं। तो इन सभी बुखारों को दूर करने के लिए आप हुरहुर का प्रयोग कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। नीम की तुलसी, नीम और तुलसी और गिलोय, नीम, तुलसी और गिलोय, इन सभी को पाँच पाँच ग्राम लेकर के साथ में हुरहुरा के पत्तियों को दस ग्राम लेकर के सभी को पीस करके और इसका रस निकाल लीजिएगा। इस रस का सेवन करते हैं तो सभी प्रकार का बुखार खत्म हो जाता है। दोस्तों, यह आपके छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं, उनको जो सूखा रोग हो जाता है तो बच्चों के सूखा रोग को दूर करने के लिए भी इस औषधि का प्रयोग किया जाता है। कैसे प्रयोग करेंगे, ध्यान से सुन लीजिएगा। ये जो आप ये फलियाँ देख रहे हैं ना, ये फलियाँ भी ज़बरदस्त हैं। मैं फलियों के बारे में आपको बता दूँ कि इसके जो छोटे छोटे बीज होते हैं, इन बीजों को पीस करके अगर बच्चे की नाभि के आसपास लगाते हैं तो बच्चों का दस्त रुक जाता है। और जिन बच्चों को सूखा रोग हो जाता है, उसमें पत्तियों के रस को आप पीस करके, पत्तियों को पीस करके चटनी की भांति लेप सब बना लें और बच्चे की पीठ पर रगड़ते हैं तो रगड़ने से यह सूखा रोग को दूर कर देता है। कृमि में हुल हुल का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जिस किसी को कृमि रोग हो जाता है, यानी कि आपके जो जो है आपका पेट है ना छोटे छोटे बच्चों का या फिर बड़ों का, जिसमें कीड़ा वगैरह हो जाते हैं ना तो ऐसी दूर करने के लिए बायवरिंग, नीम और हुरहुर इन तीनों को लेकर के आप अगर इसका सेवन करते हैं तो छोटे छोटे कृमि पेट के जो केंचुए समान होते हैं, वो निकल जाते हैं। दोस्तों, यह हुरहुर, यह हुलहुल आपके।
भूख को भी बढ़ा देती है। जिनको भूख ना लगती हो या फिर साथ में खाया पिया हजम ना होता हो या भूख तो लगती है लेकिन खाने का मन ना करता हो, ऐसे में अदरक, पुदीना और यह हुल हुल के बीज, अदरक, पुदीना, हुल हुल के बीज तीनों औषधियों को लेकर के अगर आप चूरन बनाते हैं और यह चूरन आप सुबह शाम हल्के ठंडे जल के साथ अगर सेवन करते हैं तो आपको भूख खुल के लगेगी और अरुचि की शिकायत है, यानी कि भूख तो खूब लगती है लेकिन खाने का मन नहीं करता, तो ऐसी अवस्था में भी आप इस औषधि का प्रयोग करके लाभ पा सकते हैं। तो दोस्तों, आप इसको किस बीमारी में प्रयोग करते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस औषधि को आपके यहाँ किस नाम से जानते हैं वो हमको ज़रूर बता दीजिएगा। तो कैसी लगी जानकारी? उम्मीद है जानकारी ज्ञानवर्धक रही होगी और आपका ज्ञानवर्धन हुआ होगा। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मैं जो वीडियो डालूंगा उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलेगा अगले वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।